अगर आप Tarot में, ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज भी आपका इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी सवाल, कोई भी डाउट आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे डायरेक्टली कॉल करके अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो आप फ्री वेबिनार भी ज्वाइन कर सकते हैं। इन दोनों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वेबिनार में बहुत डिटेल में Tarot, ऑकल्ट और इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड जो भी सवाल किसी के भी मन में आ सकते हैं सभी कवर्ड हैं। तो अगर अभी आप नहीं भी सीखने के मूड में हैं लेकिन आपका इंटरेस्ट है, आप वेबिनार ज़रूर ज्वाइन करें क्योंकि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड आपको मिलेगी। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फिफ्टींथ अप्रैल से ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल तक की आपकी Tarot Readings हैं, Tarot प्रेडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। Aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है six of pentacles reverse. Six of pentacles का कार्ड Tarot में कहीं गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज की बात करता है, यानी कि आदान प्रदान की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि आप लोगों के लिए इस वीक ये कार्ड रिवर्स है तो कहीं इसी से ही रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, मसले भी रहते हुए दिख रहे हैं। सबसे पहले देखिए मैं आपको बता दूं, आदान प्रदान किसी भी चीज़ का रह सकता है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है मनी, पैसे से रिलेटेड एक आदान प्रदान हो रहा है या फिर आप चाह रहे हैं। कुछ के लिए मेंटल इमोशनल लेवल पे हो सकता है, यानी कि कोई आइडिया आप चाह रहे हैं, किसी लेवल पे कोई सपोर्ट, कोई हेल्प आप चाह रहे हैं, या फिर आपके कोवर्कर, आपके कुलीग चाह रहे हैं और कहीं उस तरीके से ये हेल्प, ये सपोर्ट नहीं मिलती हुई दिख रही है। और क्लियरली मैं आपको बताऊं तो एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, मनी, पैसे से रिलेटेड हेल्प आप या तो चाह सकते हैं और आपको उस तरीके से नहीं मिल रही है, या फिर अगर आपके कोवर्कर, कुलीग चाह रहे हैं तो आप उतने विलिंग फाइनेंशियली उनको हेल्प करते हुए करने के लिए या फिर अदरवाइज कोई भी चीज़ से रिलेटेड हेल्प सपोर्ट वो चाह रहे हैं, आप उतने विलिंग नहीं हो रहे हैं। और सिमिलरली फिर से कहूँगी, अगर आप किसी भी तरीके की हेल्प चाह रहे हैं तो आपको इतनी आसानी से मिलती हुई नहीं दिख रही है। यानी कि अगर लोन लेना चाह रहे हैं या फिर उधार लेना चाह रहे हैं तो आसानी से नहीं मिल रहा है, इसी से रिलेटेड इश्यूज मसले रह रहे हैं। और अगर किसी के पैसे वापस देने हैं तो उससे रिलेटेड भी इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं। वापस अगर आपने लेने हैं किसी से, उससे रिलेटेड भी इश्यूज मसले रहते हुए दिख रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए सिर्फ मैंने एक एस्पेक्ट बताया, दैट इज़ मनी फाइनेंसेस। इसी तरीके से कोई भी तरीके की हेल्प सपोर्ट हो सकती है जिससे रिलेटेड इश्यूज मसले रह रहे हैं और कहीं आप उतना बैलेंस नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं। जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज में, आदान प्रदान में बैलेंस रखने की बहुत बहुत ज़रूरत है, तो इस चीज़ का ख्याल रखें। पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द फूल रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि काफ़ी बिंदास, काफ़ी केयर फ्री, इनफैक्ट काफ़ी केयरलेस आप चीज़ों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए कुछ के लिए पॉजिटिव हो सकता है, कुछ के लिए नेगेटिव हो सकता है, यानी कि अगर आप केयर फ्री रह रहे हैं बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ऐसे ही हमें चीज़ों को डील करना चाहिए। लेकिन इन द प्रोसेस केयरलेस हो रहे हैं, जिसके फिर से कहूँगी बहुत सारे चांसेस हैं, क्योंकि आप लोगों के लिए द फूल का कार्ड रिवर्स है, तो थोड़ा सा कॉशियस होने की ज़रूरत है, थोड़ा सा ख्याल रखने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं जो फिगर हैं वो पहाड़ी के ऊपर हैं और बिना सोचे समझे, बिना आगे देखे बढ़ते ही जा रहे हैं। तो इस वीक कोई रिस्क, कोई चांस अगर आप लेंगे तो आप काफ़ी परेशान रह सकते हैं। ओवरऑल के लिए आपके लिए पर्सनल फ्रंट के लिए यही गाइडेंस रहेगी कि बहुत केयरलेस ना हो, बहुत इमेच्योर तरीके से चीज़ों को ना डील करें और बिल्कुल भी किसी भी तरीके का रिस्क चांस ना लें। थोड़ा सा सेफ चलें, थोड़ा सा कॉशियस होके रहें और कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस अगर लेने की ज़रूरत है तो किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से बात कर लें। नटशेल में फिर से मैं कहूँगी कॉशियस रहें, सेफ सिक्योर होके ही चीज़ों को डील करें, क्योंकि इस वीक बहुत सारे चांसेस हैं। आपको ऐसे लग सकता है भाड़ में गई दुनिया, जो होता है होने दो, मुझे किसी चीज़ की परवाह नहीं है, जो मेरा मन कर रहा है मैं करूँगा करूँगी, मुझे बियॉन्ड द पॉइंट नहीं सोचना है, मुझे बहुत फ्यूचर की प्लानिंग नहीं करनी है, जो पास्ट में हुआ मुझे उसके बारे में नहीं सोचना है, which is again a very good thing. लेकिन पास्ट लर्निंग के लिए होता है। जो भी मिस्टेक हमसे हुई या फिर कुछ भी इशू मसला रहा, हमें उसको मन में नहीं बिठाना है, लेकिन फिर से कहूँगी उससे लर्निंग ज़रूर लेनी है। इसी तरीके से देखिए फ्यूचर पे बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करना है, लेकिन बिना सोचे समझे हमने रिस्क भी नहीं लेना है। तो इन्हीं चीज़ों का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। ओवरऑल या फिर गाइडेंस के लिए आप लोगों के लिए रीबिल्ड का कार्ड है। बहुत ही क्लियरली गाइडेंस का कार्ड आपको कहता है जो भी चीज़ें टूट गई, बिखर गई, उनको दोबारा से जोड़ने की कोशिश ना करें। आप नए सिरे से चीज़ों को शुरू करें, नए सिरे से फिर से चीज़ों को बनाएं।
एंड Astrology के हिसाब से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से देखें तो all shades of beige brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ सोर्ड्स। ये कार्ड मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, आगे बढ़ने की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। अब ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। सबसे पहली चीज़ देखिए, ये कार्ड चेंजेस की बात करता है और कहीं ट्रैवल को भी रिप्रेजेंट करता है। तो हो सकता है या तो प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड या अदरवाइज आप ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या इससे रिलेटेड प्लानिंग रह रही है, या फिर किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके के चेंजेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहे हैं। क्योंकि ये Weekly रीडिंग है तो बहुत बड़े चेंजेस ओवरऑल के लिए नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है, लेकिन छोटे मोटे चेंजेस सबके लिए रहते हुए दिख रहे हैं। और फिर से कहूँगी ये चेंजेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि change of place, change of office आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड रह रहा है। कुछ के लिए हो सकता है जॉब आप चेंज करना चाह रहे हैं या फिर हो रही है, या उसी से रिलेटेड प्लानिंग चल रही है, उसी से रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। इसी तरीके से देखिए कुछ के लिए प्रोजेक्ट, टीम या फिर कोई भी चीज़ से रिलेटेड चेंजेस, चेंजेस रह सकते हैं। और देखिए ये कार्ड कहीं एक ट्रांजिटरी फेज में भी रहने की बात करता है, यानी कि कोई चीज़ आपने छोड़ दी और नई चीज़ अभी आपने नहीं ज्वाइन करी है, इन बिटवीन का जो पीरियड होता है वो भी कहीं ये रिप्रेजेंट करता है। तो कुछ के लिए लिटरली ऐसी सी एनर्जीज रह रही हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि एक मूवमेंट रहती हुई दिख रही है। पीछे कोई भी चीज़ अगर आपको बॉदर कर रही थी, परेशान कर रही थी, उससे आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है आप किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, आगे क्या होने वाला है, उससे रिलेटेड बहुत एक श्योरिटी नहीं है, उससे रिलेटेड बहुत एक क्लैरिटी नहीं है, बट डेफिनेटली किसी प्रॉब्लमैटिक चीज़ से या फिर जो चीज़ आपको बॉदर कर रही थी उससे आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। तो इस हिसाब से देखें ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत कुछ ग्रेट हो रहा है, बट येस कुछ ख़राब नहीं हो रहा है। इनफैक्ट एक न्यूट्रल एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं और किसी भी प्रॉब्लमैटिक चीज़ से या फिर जो चीज़ आपको बॉदर कर रही थी उससे अगर आप आगे बढ़ रहे हैं तो इस सिनेरियो में ये वीक ठीक ठाक ही दिखे रहेगा। तो ओवरऑल के लिए फिर से देखिए एक न्यूट्रल सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है।
नाइन ऑफ कप्स का कार्ड कहीं विश कम ट्रू होने की बात करता है, बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करता है, हैप्पीनेस जॉय की बात करता है, ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग की भी बात करता है। आप लोगों के लिए इस वीक ये कार्ड रिवर्स है, तो यही सब चीज़ें रह तो रही हैं, लेकिन साथ ही साथ एक मिसिंग फीलिंग रह रही है या फिर छोटे मोटे इश्यूज इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड रहते हुए दिख रहे हैं। आपको और ज़्यादा डिटेल में बताऊँ तो कुछ के लिए हो सकता है कि कोई विश, कोई डिज़ायर आपकी पूरी हो सकती है, लेकिन उससे रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज मसले हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप उस पर फोकस कर रहे हैं, लेकिन उस तरीके से चीज़ें उस डायरेक्शन में नहीं जा रही हैं। या फिर देखिए इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि फ्यूचर में आपकी विश पूरी हो जाएगी। कुछ के लिए हो सकता है कि eating drinking merry making over रह रही है। कुछ के लिए हो सकता है, फिर से मैं कहूँगी बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज हैं, जो भी आप चाह रहे हैं वो शायद आपकी विश भी किसी लेवल पे पूरी हो रही है, लेकिन एक मिसिंग फीलिंग भी रह रही है। और कितनी बारी क्या होता है ना Taurus, हमारी विश पूरी तो हो जाती है और साथ ही साथ हमें एक डर, एक फियर भी आ जाता है कि पता नहीं अब ये चीज़ हमसे कहीं छुट ना जाए, कहीं हम इस चीज़ को खो ना दें। तो इस तरीके की भी एनर्जीज रह सकती हैं। ओवरऑल के लिए देखिए पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड ये वीक ठीक ठाक बढ़िया जाता हुआ दिख रहा है। बहुत ही एक ब्यूटीफुल एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, जो आप चाह रहे थे या फिर चाह रहे हैं वो चीज़ें भी होती हुई दिख रही हैं या उसी डायरेक्शन में चीज़ें मूव करती हुई दिख रही हैं। लेकिन सब कुछ अच्छा होने के बावजूद आप कहीं you know fully satisfied या फिर फुल्ली एक सेटिस्फैक्ट्री एनर्जीज में नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। एक मिसिंग सी फीलिंग साथ ही साथ जो भी अच्छी चीज़ें हो रही हैं रहती हुई दिख रही है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए स्ट्रेंथनिंग बॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी लोग आपके आसपास हैं, प्रोफेशनल फ्रंट हो, पर्सनल फ्रंट हो, उनके साथ कैसे आप अपना बॉन्ड स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं उस पर फोकस करें। या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि अपनी तरफ से या आपकी तरफ से कोई भी ऐसी बात, कोई भी ऐसी चीज़ ना हो जिससे कि आपके रिलेशनशिप्स ख़राब हों, आपका बॉन्ड जो भी लोगों के साथ है, आपके क्लोज वन, आपके लव्ड वन, कोवर्कर, कोलीग्स, वो बने रहें, वो स्ट्रांग रहें, वो अच्छे रहें। इसकी कोशिश आप ज़रूर करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं यानी कि सी ग्रीन, सी ब्लू, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द टॉवर. टॉवर का कार्ड थोड़ा सा डिस्टर्बिंग एनर्जीज की बात करता है, उथल पुथल की बात करता है, किसी सफोकेटिंग सिचुएशन से सडनली बाहर निकलने की बात करता है, किसी चीज़ के टूटने बिखरने की भी बात करता है। और इस चीज़ को सुन के आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, क्योंकि ये आपकी पूरी लाइफ की रीडिंग नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। और अदरवाइज़ भी Weekly रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। और इस रीडिंग से गाइडेंस लेके कैसे आप कमिंग वीक को बेहतर कर सकते हैं उस पर आपने फोकस करना है। तो सबसे पहली चीज़, किसी भी लड़ाई झगड़े में इस वीक आप ना पड़ें, पीस ऑफ माइंड मेंटेन करने पे ज़्यादा फोकस करें। कितनी बारी होता है ना, किसी के साथ हमारा आर्ग्यूमेंट हो गया, हम इतना ज़्यादा उस आर्ग्यूमेंट को जीतने पे फोकस कर रहे होते हैं कि अपना पीस ऑफ माइंड खो देते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें और वैसे भी किसी के साथ उलझे ना, जहाँ लगे कि कुछ इशू मसला हो सकता है आप उस चीज़ को अवॉइड करें, उस चीज़ में आप डीप ना जाएं या फिर अपने आप को इन्वॉल्व ना करें। और देखिए, फिर से मैं कहूँगी, आर्ग्यूमेंट्स होने के चांसेस हैं, कॉन्फ्लिक्ट होने के चांसेस हैं, और इन चीज़ों को अगर आप एक अवेयरनेस के साथ अवॉइड करेंगे इस वीक को आप बेहतर कर सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि बड़ी शिद्दत से किसी चीज़ को आपने बनाया और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि वो चीज़ टूट रही है। फिर से कहूँगी, Weekly रीडिंग है तो कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं होगी, लेकिन फिर भी you know चीज़ें उस तरीके से बनती हुई नहीं दिख रही हैं, कहीं एक डिस्ट्रक्टिव सी एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, उतनी कंस्ट्रक्टिव एनर्जीज इस वीक नहीं रहती हुई दिख रही हैं। तो अगर आप अपनी एक्सपेक्टेशंस को भी थोड़ा लो रखते हैं और जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कैसे पीस मेंटेन कर सकते हैं, कैसे खुद को भी आप you know काम रखें, बहुत गुस्सा ना करें, बहुत किसी चीज़ को लेकर फ्रस्ट्रेट ना हो, तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर कर पाएंगे। क्योंकि हो सकता है ऐसी सिचुएशंस आएँ, ऐसे सर्कमस्टेंसेस आएँ जहाँ पे गुस्सा आना बहुत ही नॉर्मल है, और उस टाइम पे अगर आप अपने आप को कंट्रोल कर लेते हैं, उस टाइम पे एक अवेयरनेस के साथ अगर आप चीज़ों को डील करते हैं, गुस्सा नहीं करते हैं, फ्रस्ट्रेट नहीं होते हैं, तो भी इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर करेंगे। तो देखिए, इन्हीं चीज़ों का आप ख्याल रखें। हो सकता है अगेन किसी सफोकेटिंग सिचुएशन से आप सडनली बाहर निकल रहे हैं जो उस टाइम आपके लिए थोड़ा सा चैलेंजिंग रह रहा है, थोड़ा सा आपको परेशान कर रहा है, लेकिन निकलने के बाद एक सुकून, एक पीस भी आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए, ये सिचुएशन, ये चीज़ सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए कोई टीम हो सकती है, कुछ के लिए प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ के लिए जॉब हो सकती है, जिसमें से आप निकलना चाह रहे हैं या फिर निकल रहे हैं या फिर उसी से रिलेटेड कुछ इश्यूज मसले रह रहे हैं। और मैंने अभी आपको बताया कि जितना आप पीसफुली, जितना आप लविंगली चीज़ों को डील करेंगे, उतना ही इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर करेंगे।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है। सबसे पहली चीज़ मनी का कार्ड है, रिवर्स है, तो इस वीक आपका खर्चा होता हुआ दिख रहा है। अब ये खर्चा देखिए सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन लग्जरी, कंफर्ट, लाइफस्टाइल के ऊपर ज़्यादा खर्चा होता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए हो सकता है आप अपने घर को रेनोवेट करना चाह रहे हैं, घर को ब्यूटीफाई करना चाह रहे हैं, उससे रिलेटेड खर्चा कर रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है आप अपना गार्डन मेंटेन कर रहे हैं, पौधे खरीद रहे हैं या फिर इसी तरीके की चीज़ों में आपका खर्चा हो रहा है। और देखिए बाकी मैंने आपको बताया ही, किसी हॉबी पे हो सकता है कुछ लोग काफ़ी खर्चा कर रहे हैं। और कहीं देखिए इस वीक ओवरऑल के लिए देखें आप इंडिपेंडेंटली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, यानी कि फिज़िकली, मेंटली, इमोशनली किसी के ऊपर भी डिपेंडेंट नहीं होना चाह रहे हैं, लेकिन उस तरीके से नहीं आप चीज़ों को डील कर पा रहे हैं, यानी कि थोड़ा सा आपको डिपेंडेंट होना पड़ रहा है और ये चीज़ आपको परेशान कर रही है। कुछ के लिए हो सकता है पीछे किसी चीज़ के लिए आपने एफर्ट किया, आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट, पॉजिटिव आउटकम भी मिला। इस वीक आपको लग रहा था कि आप एंजॉय करेंगे, उसको उस तरीके से नहीं एंजॉय कर पा रहे हैं। तो देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए कुछ भी नेगेटिव नहीं हो रहा है, न्यूट्रल सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि nine of pentacles is a positive card, लेकिन आप लोगों के लिए रिवर्स है, तो कहीं इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज रह रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कंट्रोल का कार्ड है और ये प्रोफेशनल, पर्सनल किसी भी फ्रंट के लिए गाइडेंस हो सकती है, लेकिन ज़्यादा प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहती हुई दिख रही है। और मैंने आपको अभी बताया भी कि थोड़ा सा अगर आप अपनी इंद्रियों पे कंट्रोल करते हैं, थोड़ा सा गुस्से पे या फिर इसी तरीके की चीज़ों पे कंट्रोल करते हैं, कभी-कभी होता है ना हमें किसी चीज़ की आदत पड़ गई होती है या फिर हम किसी चीज़ को लेकर बहुत ऑब्सेसिव हो जाते हैं, तो इन्हीं सब चीज़ों को फिर से मैं कहूँगी आप कंट्रोल करते हैं, अपनी इंद्रियों को अपने ऊपर हावी नहीं होने देते हैं या फिर उनको कंट्रोल करके रहते हैं, तो इस वीक को आप बेहतर कर पाएंगे। नहीं तो थोड़ा सा प्रोफेशनल फ्रंट में स्पेसिफिकली आप परेशान हो सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue, indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है eight of pentacles reverse. Eight of pentacles का कार्ड Tarot में हार्डवर्क की बात करता है, डिवोशन, डेडिकेशन के साथ गोल मकसद के लिए बहुत एफर्ट करने की बात करता है।
इस वीक आप लोगों के लिए ये कार्ड रिवर्स है, तो कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है कि आप ओवर एफर्ट, ओवर मेहनत, बहुत ही डिवोशन, डेडिकेशन से अपने गोल, अपने मकसद के लिए कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके वर्क फ्रंट में बहुत ज़्यादा काम है और इतना ज़्यादा काम है आप किसी और चीज़ पे फोकस ही नहीं कर पा रहे हैं, थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं, थोड़ा सा एग्जॉस्ट हो रहे हैं, थोड़ा सा you know एक बर्डन भी आप महसूस कर रहे हैं क्योंकि इतना ज़्यादा काम है कि फिर से मैं कहूँगी आप किसी और चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं। ओवरऑल के लिए देखें, पेंटिकल्स का कार्ड मनी, पैसे को रिप्रेजेंट करता है। क्योंकि इस वीक ये कार्ड रिवर्स है तो मनी, पैसा या तो आपके हाथ से जा रहा है या फिर जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं उतना नहीं आ रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि आपकी पेमेंट्स डिले हो रही हैं, कुछ के लिए हो सकता है अगेन कोई खर्चा हो रहा है। तो इसी तरीके के you know money, पैसे से रिलेटेड सिनेरियोज रह सकते हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा और जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा। तो इस वीक के हिसाब से आपके लिए गाइडेंस यही होगी कि वर्क लाइफ बैलेंस ज़रूर मेंटेन करें और पैसा खर्च करने से पहले एक बार ज़रूर सोच लें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द हर्मिट का कार्ड है। हर्मिट का कार्ड कहीं बहुत एक्टिवली किसी भी चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होने की बात करता है, एक अकेलापन चाहने की या फिर एक अकेलापन महसूस करने की बात करता है। फिर से कहूँगी जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सब कैंसेरियंस के लिए डिफर करेगा। कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है कि इंटेंशनली आप सब चीज़ से थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं, आप किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं होना चाह रहे हैं, अपनी स्पेस आप चाह रहे हैं। कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है सबके साथ होते हुए या फिर अदरवाइज भी एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा एक इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में भी आप रहते हुए दिख रहे हैं। यानी कि आगे बढ़ने से पहले कुछ भी अगर आप अपने पर्सनल फ्रंट में चाह रहे हैं, उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेने से पहले आप अच्छे से चीज़ों को समझना चाह रहे हैं, अच्छे से चीज़ों को अंडरस्टैंड करना चाह रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात होती है। लेकिन जब भी भी इन्हीं एनर्जीज़ में हम बहुत डीप जाते हैं तो हम परेशान होते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी, एक बैलेंस मेंटेन करें, इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज़ में रहें, लेकिन हर चीज़ के बहुत डीप में ना जाएं। एंड देखिए ये कार्ड बहुत मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करने की भी बात करता है और इस तरीके की भी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। साथ ही साथ ये कार्ड किसी चीज़ को ढूंढने की, किसी चीज़ को सर्च करने की भी बात करता है। कुछ कैंसेरियंस के लिए लिटरली हो सकता है कि आपकी कोई चीज़ खो रही है और उसको आप ढूंढ रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है एक मिसिंग सी फीलिंग है और आप वो खुशी को ढूंढ रहे हैं, उस आइडिया को ढूंढ रहे हैं, उस एक चीज़ को ढूंढ रहे हैं जो आपको वो हैप्पीनेस, सेटिस्फेक्शन, जॉय दे दे। थोड़ा सा एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट भी इस वीक मिसिंग रह सकता है। लेकिन ओवरऑल के लिए देखिए कुछ भी गलत, कुछ भी खराब नहीं होता हुआ दिख रहा है। Hermit is a neutral card, तो एक न्यूट्रल सी एनर्जीज स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। एक आध you know अगर एडवाइस कार्ड के हिसाब से मैं आपको दूं तो अगर आप बहुत अकेलापन महसूस कर रहे हैं, कोशिश करें, एफर्ट करके आप थोड़ा ज़्यादा सोशलाइज करें। जो भी आपके क्लोज़ लोग हैं, फ्रेंड्स हैं, फैमिली हैं, उनसे आप इंटरैक्ट करें, बातचीत करें। अगर आप खुद से ही अकेला, एक अकेलापन चाह रहे हैं तो देखिए फिर आप अकेले रह सकते हैं, लेकिन बहुत डीप हर चीज़ में उस सिनेरियो में ना जाएं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए चेंज your focus का कार्ड है। बहुत ही क्लियर मैसेज है। हो सकता है इस वीक आप उन चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं जो आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं, जो बहुत ग्रेट नहीं हैं, और इसकी वजह से थोड़ा सा अगर आप परेशान होते हुए खुद को पाएँ तो इमीडिएटली जो चीज़ें आपकी लाइफ में अच्छी हैं, ग्रेट हैं, उन पे फोकस करें। क्योंकि देखिए ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपकी लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं है। क्योंकि कितनी बारी जब ये चीज़ मैं बोलती हूँ तो लोग मुझे यही कहते हैं कि मैम कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। अगर you know हमारी हेल्थ अच्छी है, ये सबसे बड़ी ब्लेसिंग है। अगर हमें अच्छा खाना खाने को मिल रहा है, ये भी बहुत बड़ी ब्लेसिंग है, जिसको हम नहीं देख पाते हैं। और जो चीज़ें एक दो हमारी लाइफ में ठीक नहीं चल रही होती हैं, हम इतना उन पे फोकस करते हैं कि हमें हर चीज़ ही गलत लगनी शुरू हो जाती है। तो थोड़ा सा एक नटशेल में मैं कहूँगी पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड इस वीक रखना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। वैसे तो हमेशा ही इम्पॉर्टेंट होता है, बट जब स्पेसिफिकली हम थोड़ा सा भी नेगेटिव हो रहे होते हैं उस टाइम पे और ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है, तो इस चीज़ का ख्याल रखें। Astrology से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप एक पॉज ले रहे हैं, लेना चाह रहे हैं, और इस पॉज लेने के लिए सब लियोज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन नाइट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होकर चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। आप बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं, आप बिल्कुल भी किसी भी तरीके का चांस नहीं लेना चाह रहे हैं। जब तक कि आप 100% श्योर नहीं हैं, जब तक कि एक 100% आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, जो भी अच्छी अपॉर्चुनिटी आ रही है आप उसको नहीं ले रहे हैं या फिर नहीं लेना चाह रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी ओवरऑल आपकी ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं कि भाई जब तक फिर से 100% एक श्योरिटी नहीं होती, तब तक आगे नहीं बढ़ना है, तब तक किसी भी चीज़ को लेकर एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। लेकिन जब हम टू मच इस एनर्जीज़ में होते हैं, हम अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को मिस करते हैं और फिर आगे चल के हम थोड़ा सा परेशान होते हैं। जब हमें इस चीज़ का एहसास होता है कि अरे भाई इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ थी, टू मच सोचने की वजह से, टू मच श्योर होकर चीज़ों को डील करने की वजह से हमने उस अपॉर्चुनिटी को ही मिस कर दिया। तो देखिए, अगर कुछ इस तरीके की एनर्जीज इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में रहें तो ज़रूर उसको चेक करके करेक्ट करें और इसी रीज़न की वजह से थोड़ा सा स्टक भी आप महसूस कर सकते हैं। तो देखिए, जब तक हम कैलकुलेटेड रिस्क अपनी लाइफ में नहीं लेते हैं तब तक एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस हमारी लाइफ में आ ही नहीं सकती है। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फाइव ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज की बात करता है। कुछ के लिए ये कॉन्फ्लिक्ट एक्सटर्नल हो सकती है, यानी कि कोई आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं, उनके साथ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है, उनके साथ आपकी एनर्जीज अलाइन नहीं है, या फिर लिटरली आर्ग्यूमेंट हो रहा है, छोटी मोटी कॉन्फ्लिक्ट रह रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि मन ही मन किसी चीज़ को लेकर एक दुविधा, एक उलझन रह रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि सर्कमस्टांसेस, सिचुएशन ऐसे हैं जहाँ पे छोटी-मोटी अड़चने और बहुत ही माइनर, बहुत ही छोटे-मोटे इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं। क्योंकि देखिए ये माइनर आरकाना का कार्ड है और अदरवाइज ऑल्सो ये कार्ड माइनर इश्यूज की बात करता है, तो माइनर इश्यूज, माइनर मसले रह सकते हैं। और कितनी बारी जब हम एक बहुत ग्रेट एनर्जीज में नहीं होते हैं, ये माइनर माइनर सी चीज़ें हमें बड़ा इरिटेट, बड़ा फ्रस्ट्रेट करती हैं। तो देखिए यहाँ पर हम किस तरीके से चीज़ों को डील करते हैं, हम अपनी एनर्जीज़ को कितना पॉजिटिव रखते हैं, वो बहुत कुछ डिटरमिन करेगा। क्योंकि छोटी-मोटी चीज़ें तो लाइफ में हमेशा ही होती रहती हैं। जब हम बहुत ज़्यादा उन पे फोकस करते हैं या फिर बहुत छोटी-छोटी चीज़ों को अपने ऊपर हावी होने देते हैं, इरिटेट होते हैं, तो हम परेशान होते हैं और हम अपने आप को इमोशनली, मेंटली स्ट्रांग कर लेते हैं। ये छोटी-छोटी चीज़ें हम पर हावी नहीं हो पाती हैं और हम परेशान भी नहीं होते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें, अपने आप को मेंटली, इमोशनली बहुत स्ट्रांग रखें, जो कि हमेशा ही रिक्वायर्ड होता है। और इस वीक कहीं लग रहा है कि उतना मेंटली, इमोशनली स्ट्रांग होके आप चीज़ों को नहीं डील कर पा रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी, अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे, नहीं कर पाएंगे तो फिर ये छोटी-मोटी चीज़ें आपको थोड़ा या काफ़ी परेशान कर सकती हैं। इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए जॉय एंड स्टेबिलिटी का कार्ड है। तो ओवरऑल एनर्जीज इसके हिसाब से देखें तो ये कार्ड कहता है जो भी प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा हो, जो भी पर्सनल फ्रंट में हो रहा हो, ओवरऑल एक हैप्पीनेस, जॉय आप महसूस कर रहे हैं। और गाइडेंस के हिसाब से इस कार्ड को देखें तो ये कार्ड आपको यही मैसेज देता है कैसे एक स्टेबिलिटी आप मेंटेन कर सकते हैं, आप उस पर फोकस करें और जो भी चीज़ें आपको हैप्पीनेस, जॉय दे रही हैं आप उन पर फोकस करें, या फिर कैसे आप अपने आप को खुश रख सकते हैं, हैप्पी रख सकते हैं, उस पर ज़रूर आप फोकस करें।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए मरकुरी ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है two of wands. Two of wands का कार्ड Tarot में बहुत ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस की बात करता है, सेल्फ एश्योरिटी की बात करता है और इसी कॉन्फिडेंस के साथ चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाने की भी बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है या फिर अदरवाइज भी कैसे चीज़ों को आप नेक्स्ट लेवल पर लेकर जा सकते हैं, क्या नेक्स्ट स्टेप्स आप ले सकते हैं, उस पर फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और फिर से कहूँगी बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई गुड न्यूज़ आपको आपके वर्क, आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड मिलती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप out of the country, out of the city कोई एक्टिविटी में खुद को इन्वॉल्व कर रहे हैं या फिर कोई एक्टिविटी हो रही है। फॉर एग्जांपल कुछ के लिए हो सकता है आपके कोई client out of country, out of city रहते हैं, आपकी उनके साथ ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है इंटरनेशनल मार्केट एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं। तो देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। ओवरऑल के लिए ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी पॉजिटिव रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी coworker, loved one, close one की तरफ से एक काफ़ी सपोर्टिव, एक काफ़ी हेल्पिंग वाली एनर्जीज भी इस वीक रह रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है। थ्री ऑफ कप्स का कार्ड Tarot में कहीं सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन की बात करता है और कुछ इसी तरीके की चीज़ें आपके पर्सनल फ्रंट में इस वीक रह सकती हैं। फिर से कहूँगी जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है किसी भी तरीके की सेलिब्रेशन इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में हो रही है। फॉर एग्जाम्पल शादी हो सकती है, किसी भी लव्ड वन की, क्लोज वन की इंगेजमेंट हो सकती है, या फिर सिंपली आप अपने घर में कोई गेट टुगेदर ऑर्गेनाइज कर रहे हैं या फिर आप फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा इंटरेक्ट कर रहे हैं। यस, देखिए ये कार्ड ये भी कहता है कि इस वीक हो सकता है आप ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से मिल रहे हैं, ज़्यादा लोगों से इंटरेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा आपकी eating, drinking, merry making in general रह रही है। कुछ के लिए हो सकता है आप अपने फैमिली मेम्बर्स या फिर से कहूँगी लव्ड वन, क्लोज वंस के साथ ज़्यादा you know eating, drinking, merry making कर रहे हैं, आप उनको अपने घर में इनवाइट कर रहे हैं, वो आपको अपने घर में इनवाइट कर रहे हैं। तो ओवरऑल के लिए फन, मज़ा, मस्ती वाला ये वीक रहता हुआ दिख रहा है और ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग इस वीक ज़्यादा रहती हुई दिख रही है।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए सक्सेस एंड ग्रोथ का कार्ड है। ओवरऑल के लिए देखें इस वीक में सक्सेस किसी भी चीज़ से रिलेटेड आपको मिलती हुई दिख रही है और एक ग्रोथ प्रोग्रेस हो रही है। कुछ के लिए पर्सनल फ्रंट हो सकता है, कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट हो सकता है। गाइडेंस के हिसाब से देखें तो ये कार्ड कहता है कि कैसे जो भी चीज़ या फिर जो भी गोल आपका है उसमें आपको सक्सेस मिल सकता है, उस पर फोकस करें। कैसे ग्रोथ प्रोग्रेस आ सकती है उस पर फोकस करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए जुपिटर ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था वो गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप थोड़े से ज़्यादा इमोशनल, थोड़े से ज़्यादा सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है छोटी-छोटी सी बातें आपको हर्ट कर जाएं, छोटी-छोटी सी चीज़ों को लेकर आप परेशान रहें। तो अगर ऐसा आप भी पाएँ ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, यानी कि इमोशनली खुद को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग इस वीक आप रखें। और हो सकता है कि आप बहुत एक ख्वाबों की दुनिया में रह रहे हैं, प्रैक्टिकल रियलिस्टिक एस्पेक्ट मिसिंग है, और इस चीज़ को भी अगर आप पाएँ तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एक हार्ट और माइंड का बैलेंस इस वीक आप ज़रूर रखें। और देखिए दूसरी बात ये कार्ड कहता है इमेच्योर एनर्जीज या तो आपकी इस वीक रह रही हैं या फिर कोई इंसान है आपके वर्क फ्रंट में जिनकी काफ़ी इमेच्योर एनर्जीज हैं, और अगर आपकी हैं तो कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से बात करे बगैर इस वीक ना लें। और अगर कोई इंसान है जिनकी इमेच्योर एनर्जीज हैं तो इस वीक आप उनको अवॉइड करें। ओवरऑल ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। Page of cups is not a negative card, but इन्हीं चीज़ों का ख्याल रखने की ज़रूरत है इस वीक को अगर आप बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं। अगर किसी ईमेल, मैसेज, फ़ोन कॉल का आप वेट कर रहे हैं तो इस वीक आपको मिल सकता है। किसी जगह का इनविटेशन भी आपको इस वीक मिलता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक पर्सनल फ्रंट के किसी एरिया में या फिर ओवरऑल ही बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपने अपने ऊपर ली हुई हैं, बहुत सारी चीज़ों में आप इन्वॉल्व हो रहे हैं, जितना काम आप कर नहीं सकते हैं उससे ज़्यादा काम आप कर रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है अपना काम तो आप कर ही रहे हैं, अपने अलावा और लोगों की भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ या काम आपने अपने ऊपर लिए हुए हैं। और जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है इस टाइम पीरियड में आप अपने आप को थोड़ा सा लाइट और इजी रखें, लोगों को बहुत ही प्यार मोहब्बत से ना कहना सीखें और जितना कर सकते हैं ना उतना ही करें, क्योंकि अगर आप ओवर अपने आप को इस टाइम पे प्रेशराइज करेंगे, इस वीक हो सकता है आपको ना इस चीज़ का एहसास हो, लेकिन आगे चलकर आप परेशान हो सकते हैं। देखिए, रबर बैंड जितना आराम से खिंचता है ना उसको उतना ही खींचना चाहिए। जब हम उसको बहुत ज़्यादा खींचने की कोशिश करते हैं वो टूट जाता है। इसी तरीके से हमारी फिजिकल बॉडी होती है, जितना हम अपने आप को स्ट्रेच कर सकते हैं उतना ही खुद को स्ट्रेच करें। जब हम ओवर अपनी फिजिकल बॉडी से काम लेना शुरू कर देते हैं, ओवर अपने ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ डाल लेते हैं, तो फिर आगे चलकर हमारी फिजिकल बॉडी में इश्यूज होना शुरू हो जाते हैं। तो फिर से कहूँगी, extra pressure, extra burden, extra responsibilities को आप ज़रूर कम करें और अपने आप को कैसे लाइट एंड ईजी रख सकते हैं, कैसे रिलैक्स रख सकते हैं, उस पर ज़रूर फोकस करें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कन्फ्रंट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है किसी लाइफ के एरिया में हो सकता है कुछ फियर्स हैं, कुछ इनसिक्योरिटीज़ हैं और आप उनको कन्फ्रंट नहीं कर रहे हैं। कितनी बारी होता है ना, हम कारपेट के नीचे जो भी गंदगी होती है उसको डालते रहते हैं, डालते रहते हैं और उससे कहीं चीज़ें तो क्लियर होती नहीं है। जिस दिन हल्का सा भी कारपेट उठा उस दिन सारी मिट्टी हमारी घर में फैलेगी या फिर हमारे ऊपर आएगी। तो यहाँ पर देखिए कन्फ्रंट का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है a stitch in time saves nine. जो भी इशू, प्रॉब्लम या फिर फियर मसला आप महसूस कर रहे हैं उसको उसी टाइम पे कन्फ्रंट करें और क्लियर करें, उसको पाइल अप ना करें, उसको बैक एंड पे एक्युमुलेट ना करें। क्योंकि क्या होता है ना कि हम उसको सप्रेस करते रहते हैं, करते रहते हैं, एक टाइम आता है जब वो इतनी बड़ी हो जाती है चीज़ और हम चाह के भी उसको नहीं डील कर पाते हैं। तो फियर्स को, इनसिक्योरिटीज़ को आप कारपेट के नीचे ना रखें, उनको आप क्लियर करें, उनको आप अपफ्रंट होकर डील करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द एम्परर रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक पावर, पोजीशन, अथॉरिटी से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकते हैं। अब ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ स्कॉर्पियोस के लिए हो सकता है कि किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से आप पावर पोजीशन अथॉरिटी चाह रहे हैं, आपको नहीं मिल रही है, आप थोड़ा परेशान हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है अथॉरिटेटिव फिगर्स के साथ छोटे मोटे इश्यूज मसले हो रहे हैं और सेल्फ रिस्पेक्ट आपके लिए हो सकता है इस वीक काफ़ी अहम रहे। और जो भी दो तीन चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, फिर से कहूँगी जनरल रीडिंग है, इसी से ही रिलेटेड सबके लिए डिफरेंट इश्यूज डिफरेंट मसले रह सकते हैं। ओवरऑल के लिए अगर हम देखें काफ़ी एग्रेसिव आप चीज़ों को लेकर इस वीक हो सकते हैं, ओवर मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को करना चाह सकते हैं, बहुत डिसिप्लिन, बहुत सिस्टमैटिक, बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से चीज़ों को करना चाह सकते हैं और इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज रह सकते हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप अपने गोल, अपने मकसद के लिए एग्रेसिव ना हो, लेकिन नेगेटिव एग्रेशन कहीं हमें परेशान करता है, हमें हमारे गोल से और दूर करता है। तो बहुत ही कॉन्फिडेंटली चीज़ों का कंट्रोल लेकर हमने आगे बढ़ना है, एक्शन इनिशिएटिव्स लेने हैं, लेकिन ओवर एग्रेसिव नहीं होना है। एंड मैच्योरिटी से चीज़ों को डील करें, लेकिन ओवर मैच्योर ना हो। तो फिर से कहूँगी इन्हीं चीज़ों का ख्याल रखेंगे, ये वीक ठीक रहेगा। और अगर नहीं ख्याल रखा तो फिर थोड़ा परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए स्ट्रेंथ रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड भी कहीं एग्रेशन, फ्रस्ट्रेशन, गुस्से को रिप्रेजेंट करता है। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स में थोड़ा सा एक एग्रेशन रहता हुआ दिख रहा है, गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन रहती हुई दिख रही है। और दोनों ही फ्रंट्स में मैं फिर से कहूँगी कैसे आप पीस मेंटेन कर सकते हैं, या फिर मैं कहूँगी कि कैसे आप खुद के पीस ऑफ माइंड को, खुद के सुकून को ना ख़राब होने दें, उस पर फोकस करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए देखिए हो सकता है कि पीछे आप बहुत सब्र के साथ, बहुत पेशेंस के साथ चीज़ों को डील कर रहे थे और थोड़े बहुत इश्यूज थे, थोड़े बहुत मसले थे, ऐसी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस थे कि फ्रस्ट्रेट होना बहुत नॉर्मल था। ऐसे किसी इंसान के साथ आप डीलिंग कर रहे थे कि फिर से मैं कहूँगी फ्रस्ट्रेशन नॉर्मल थी, लेकिन आप बहुत अपने आप को कंट्रोल में रख रहे थे और इस वीक आपका वो you know patience ख़त्म होता हुआ दिख रहा है। आपको ऐसे लग सकता है बस बहुत हो गया, अब और पेशेंस मैं नहीं रख सकती हूँ, नहीं रख सकता हूँ। तो देखिए I know आपकी सिचुएशन है, आप बिल्कुल जस्टिफाइड होंगे, आपका ऐसा गुस्सा होना बहुत नॉर्मल होगा या फिर बहुत जस्टिफाइड होगा, but at the same time गुस्से से कोई मसले हल नहीं होते हैं, हम सिर्फ और सिर्फ खुद को परेशान करते हैं। थोड़ी सी मेडिटेशन करें, जो इंसान से बात करके आप बेटर फील करते हैं, थोड़ा सा जो भी इशू है उसका सोल्यूशन आपको मिलता है, या फिर आपकी एनर्जीज थोड़ी सी शांत होती हैं, आप उनसे कनेक्ट करें, मोटिवेशनल स्पीकर्स को सुनें। तो इस वीक मैं फिर से कहूँगी कि जैसी भी सिचुएशन है, जैसा भी माहौल है, कैसे आप ओवरऑल ही अपना पीस ऑफ माइंड मेंटेन कर सकते हैं, अपने मन के सुकून को ठीक रख सकते हैं, उस पर आप ज़रूर फोकस करें। और देखिए थोड़ा सा एक इनर स्ट्रेंथ भी पर्सनल फ्रंट में रखने की ज़रूरत है, will power determination रखने की ज़रूरत है। अगर थोड़ा सा भी आपने will power determination रखी तो बहुत अच्छे से ये वीक आपका गुजर जाएगा, लेकिन इसी चीज़ में कमी आई तो फिर परेशान होंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से फीलिंग अलोन का कार्ड है। हो सकता है कि ओवरऑल ही आप थोड़ा सा एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं। कभी-कभी सबके बीच में होते हुए एक अकेलापन होता है और कभी-कभी लिटरली अकेलापन होता है। तो कैसे आप you know इस अकेलेपन को दूर कर सकते हैं, उस पर फोकस करें, सोशलाइज करें। आपका मन अगर नहीं भी कर रहा है, आप अपने जो भी अच्छे दोस्त हैं उनसे कनेक्ट करें, मिलें। अगर फिज़िकली नहीं मिल सकते हैं, फ़ोन पे, सोशल मीडिया पे कनेक्ट करें। तो फिर से मैं कहूँगी कि जो भी इशू है वो कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं, उसका क्या सोल्यूशन है, उस पर फोकस करें, प्रॉब्लम पे ना फोकस करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Leo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सेजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है किंग ऑफ कप्स। देखिए king of cups is a positive card in tarot, लेकिन इस वीक आप लोगों के लिए रिवर्स है और कहीं कप्स Tarot में लव, केयर, इमोशंस, फीलिंग्स को रिप्रेजेंट करते हैं। क्योंकि ये प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है तो कहीं लिटरली कुछ के लिए हो सकता है। कोई इंसान है आपके वर्क फ्रंट में जिनसे आप इमोशनल या फिर इसी तरीके की कोई हेल्प सपोर्ट चाह रहे हैं, आपको नहीं मिल रहा है, या फिर देखिए किसी भी तरीके की इनफैक्ट मैं कहूँगी हेल्प सपोर्ट नहीं मिल रही है, या फिर उनके साथ छोटे मोटे इश्यूज मसले हो रहे हैं। अब ये सबके लिए डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके कुलीग हैं जिनके साथ आपका एक इमोशनल बॉन्ड है और उनके साथ आपके डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहे हैं या इश्यूज हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि प्रोफेशनली वो आपको हेल्प करते हैं, किसी भी रीज़न की वजह से उस तरीके से हेल्प नहीं कर पा रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि या तो किसी इंसान के साथ छोटे मोटे इश्यूज मसले हो रहे हैं प्रोफेशनल फ्रंट में, या फिर जो भी काम आप कर रहे हैं कहीं उतना सेटिस्फेक्शन, उतना हैप्पीनेस आप नहीं महसूस कर रहे हैं, या कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि एक हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन तो है, लेकिन साथ ही साथ मिसिंग फीलिंग है क्योंकि आप लोगों के लिए ये कार्ड रिवर्स है। तो ओवरऑल के लिए देखिए कुछ भी खराब नहीं होता हुआ दिख रहा है, लेकिन इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे माइनर इश्यूज स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट से आप लोगों के लिए द लवर्स का कार्ड है और ये कार्ड लिटरली रिलेशनशिप्स को रिप्रेजेंट करता है।
तो कहीं पर्सनल फ्रंट में रिलेशनशिप्स आपके लिए बहुत अहम रह रहे हैं, या फिर रिलेशनशिप्स पे ज़्यादा फोकस रह रहा है और ये रिलेशनशिप्स पे फोकस भी सब सेजिटेरियस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए कोई खास इंसान हो सकता है और ये खास इंसान भी सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए आपके पेरेंट्स हो सकते हैं जिन पे आप बहुत अटेंशन दे रहे हैं, कुछ के लिए गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला लव हो सकता है, कुछ के लिए पार्टनर हो सकते हैं, बच्चे हो सकते हैं। अगेन कोई भी रिलेशनशिप हो सकता है जिन जिस पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी लव्ड वन के साथ अगर कुछ इश्यूज मसले हो रहे थे, मन मुटाव हो रहा था, किसी भी तरीके का डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आया, इस वीक रिकंसिलिएशन होता हुआ दिख रहा है। और अगर सब कुछ ठीक ठाक आपके लव्ड वंस के साथ है तो कहीं रिलेशनशिप और ज़्यादा स्ट्रांग होता हुआ दिख रहा है। या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ इस वीक आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा बात कर रहे हैं, ज़्यादा आपकी इंटरेक्शंस हो रही हैं, बहुत एक लविंग केयरिंग एनर्जीज या तो आप अपने लव्ड वंस या फिर किसी खास इंसान के लिए महसूस कर रहे हैं या फिर उनकी तरफ से आपको ये लव केयर अटेंशन मिल रही है। ओवरऑल फिर से कहूँगी रिलेशनशिप्स पे फोकस है और कहीं रिलेशनशिप से ही पर्सनल फ्रंट में हैप्पीनेस जॉय रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए हेल्पलेस और होपलेस का कार्ड है, तो हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर थोड़ा सा एक हेल्पलेस होपलेस वाली एनर्जीज भी साथ ही साथ रहती हुई दिख रही हैं। या फिर अगर हम गाइडेंस के हिसाब से देखें तो ये कार्ड कहता है कि बियॉन्ड द पॉइंट आप किसी भी चीज़ को लेकर हेल्पलेस होपलेस ना महसूस करें। होता है ना कभी-कभी ऐसे सर्कमस्टांसेस हो जाते हैं, सिचुएशन हो जाती है जब ऐसी एनर्जीज में हम आ जाते हैं, तो उस टाइम पे अगर हम पॉजिटिव रहें, अपने माइंड में क्लैरिटी रखें, यूनिवर्स पे फेथ रखें, जिन गॉड को हम मानते हैं उन पे ट्रस्ट रखें, तो कोई भी चीज़ बियॉन्ड द पॉइंट हमें बॉदर नहीं कर पाती है। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट थोड़ा सा लो रहता हुआ दिख रहा है। अपने गोल, अपने मकसद को लेकर या फिर अदरवाइज भी आप उतने मोटिवेटेड नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हम थोड़े से मायूस हो जाते हैं, थोड़ा सा हमारा अगेन मैं कहूँगी उतना मोटिवेशन चीज़ों को लेकर नहीं रहता है।
अब इसके लिए सब कैप्रिकॉन्स के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन कार्ड के हिसाब से देखें तो हो सकता है कि जो एक ग्रोथ प्रोग्रेस आप चाह रहे हैं वो आपको लग रहा है कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में नहीं हो रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई नई चीज़ आप शुरू करना चाह रहे हैं। अब देखिए ये भी थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए पुराने काम को नए सिरे से फ्रेश तरीके से करना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है नई जॉब चाह रहे हैं, कुछ के लिए नया प्रोजेक्ट, नई जगह, नई टीम। अगेन कोई नई चीज़ आप चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, उससे रिलेटेड इश्यूज मसले हो रहे हैं और इसीलिए थोड़ा सा मायूस, थोड़ा सा डीमोटिवेटेड आप होते हुए दिख रहे हैं। और जब भी, भी ऐसी एनर्जीज होती हैं कैप्रिकॉन्स, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि हम खुद को इस एनर्जी में से बाहर निकालें, क्योंकि देखिए जब हम बहुत डीप इन एनर्जीज में जाते रहते हैं, या फिर मैं कहूँगी जब हम एक एफर्ट नहीं करते हैं खुद को इन एनर्जीज में से बाहर निकालने के लिए, हम बहुत डीप चले जाते हैं और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। तो फिर से कहूँगी कि बहुत इंपॉर्टेंट है कुछ ऐसा करें जिससे कि आपकी मोटिवेशन, आपका एंथुजियाज्म, आपका एक्साइटमेंट वापस आए, क्योंकि जब तक ये चीज़ें नहीं है ना, वो एक ग्रोथ, वो एक प्रोग्रेस हमें मिल ही नहीं सकता है, हम अपने गोल मकसद को अचीव कर ही नहीं सकते हैं। तो फिर से कहूँगी इसका ख्याल रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फाइव ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है। तो देखिए पर्सनल फ्रंट में भी छोटे-मोटे इश्यूज मसले रहते हुए दिख रहे हैं, जो कि या तो पीछे आपको बहुत मायूस कर रहे थे या फिर अभी भी मायूस कर रहे हैं, लेकिन कहीं पर्सनल फ्रंट में आप एफर्ट करके जो भी चीज़ें आपकी लाइफ में ठीक हैं उन पे फोकस कर रहे हैं, आप इन्हीं एनर्जीज में से खुद को निकालने की कोशिश कर रहे हैं और यही कहीं माइंडसेट पर्सनल प्रोफेशनल फ्रंट में भी इस वीक रखना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। और देखिए जब भी, भी ये कार्ड आता है हम यही कहते हैं ऑल इज़ नॉट लॉस्ट. अभी बहुत सारी चीज़ें हैं जिन पे काम करके आप चीज़ों को बेटर कर सकते हैं और कहीं ऐसी ही एनर्जीज़ में आप रहते हुए भी दिख रहे हैं। अगेन देखिए जो चीज़ें ठीक हैं आपको लग रहा है उन पे फोकस करके कैसे जो चीज़ें ठीक नहीं हैं उनको बेहतर करें। तो पर्सनल फ्रंट में आप ठीक ट्रैक में हैं, लेकिन प्रोफेशनल फ्रंट में भी अगर यही एटीट्यूड आप ले आएंगे तो इस वीक को कहीं किसी लेवल पे आप बेहतर करेंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ब्लॉसम का कार्ड है और ये कार्ड बहुत ही क्लियर मैसेज दे रहा है कि जितनी जल्दी आप पुरानी चीज़ें जो आपको सर्व नहीं कर रही हैं उनको let go करेंगे और जो नई चीज़ें आपकी लाइफ में आने के लिए उतावली हैं उनको welcome करेंगे, उतनी ही जल्दी इस वीक को आप काफ़ी बेहतर करेंगे। अगर आप पुरानी चीज़ों में अटके रहे, जो चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं उन पर फोकस करते रहे, तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सैटर्न ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ बेज इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा, रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रहते हुए दिख रहे हैं। जो भी काम आप कर रहे हैं आपको एक स्मूथ गोइंग नहीं मिलती हुई दिख रही है। होता है ना कभी कभी ऑब्स्टिकल्स, अड़चने आ ही जाते हैं और हम थोड़ा सा परेशान हो जाते हैं, हिम्मत हार जाते हैं, गिव अप कर देते हैं। कुछ ऐसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और ये कार्ड देखिए जहाँ ऑब्स्टिकल्स और इश्यूज़ को रिप्रेजेंट करता है, वहीं सक्सेस और विक्ट्री की भी बात करता है। यानी कि इस वीक जो भी इश्यूज, मसले आ रहे हैं, अगर आप बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली उनको डील करते हैं, गिव अप नहीं करते हैं, will power determination रखते हैं, एक्स्ट्रा एफर्ट, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव लेते हैं, तो डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी, विक्ट्री मिलेगी। लेकिन थोड़ा सा भी आप मायूस हो गए, जो भी अड़चने, ऑब्स्टिकल्स आ रहे हैं उनको लेकर आपने गिव अप कर दिया, तो फिर आप अपनी मंजिल मकसद को नहीं पा पाएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द हायरोफेंट रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि या तो पीछे आप बहुत फिक्सेटेड, बहुत रिजिड चीज़ों को लेकर हो रहे थे और इस वीक आपको ऐसा लग रहा है कि भाई थोड़ा तो फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा, इतना रिजिड होके, इतना फिक्सेटेड होके चीज़ों को नहीं डील करा जा सकता है, बहुत खुद के लिए परेशानी रहेगी और कहीं आप अपने आप को इन्हीं एनर्जीज़ में से बाहर निकाल रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप ओवर रिजिड, ओवर फिक्सेटेड हो रहे हैं। तो देखिए अगर ऐसा आप अपने आप के साथ होते हुए पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। एंड ओवरऑल के लिए देखिए कुछ के लिए हो सकता है कि आप किसी रिलीजियस स्पिरिचुअल एक्टिविटी में इन्वॉल्व होना चाह रहे हैं, नहीं हो पा रहे हैं या फिर हो रहे हैं तो वो एक सेटिस्फेक्शन, जॉय आपको नहीं मिल रही है। अब यहाँ पे ये स्पिरिचुअल रिलीजियस एक्टिविटी सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आपने अपने घर में कोई सत्संग रखा है, कोई पाठ पूजा रखी है, या फिर आप खुद से ही बहुत ज़्यादा you know जिन गॉड को मानते हैं उनको वर्शिप कर रहे हैं, उनको प्रे कर रहे हैं। एंड कुछ के लिए हो सकता है किसी रिलीजियस स्पिरिचुअल जगह पे आप विजिट करना चाह रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है किसी आपके लव्ड वन के घर में कोई ऐसी रिलीजियस सेरेमनी है। अब देखिए मैरिज भी रिलीजियस सेरेमनी होती है क्योंकि you know मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे में होती है, और बच्चे का नामकरण भी रिलीजियस सेरेमनी होती है, वो भी हम ऐसी ही जगह पे करते हैं। तो इस तरीके की भी सेरेमनी इस वीक रह सकती है और कहीं इसी से ही रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, मसले रह सकते हैं। एंड कुछ के लिए हो सकता है जो भी आपके घर के बड़े हैं उनके साथ आपका थोड़ा सा मसला रह रहा है। अब ये मसला सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है वो बहुत अपने पुराने धकियानूसी ख्यालात आपके ऊपर थोप रहे हैं और आप बिल्कुल इस चीज़ को लाइक नहीं कर रहे हैं, आपको बिल्कुल ही अच्छा नहीं लग रहा है। कुछ के लिए हो सकता है आप ही बहुत ज़्यादा पुराने ख्यालों के हिसाब से चीज़ों को डील कर रहे हैं। इस वीक कुछ के लिए लिटरली हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है ओल्ड इज़ गोल्ड, तो पुराने तरीकों के साथ, पुरानी चीज़ों के साथ, पुराने ख्यालात से आप चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। तो मैं आपको यही कहूँगी कि हर चीज़ मॉडरेशन में ठीक होती है। कोई चीज़ चाहे जितनी भी अच्छी हो, जब ओवर हो जाती है तो फिर हमें परेशान करती है। तो इस वीक अगर आप किसी चीज़ को लेकर रिजिड फिक्सेटेड हो रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ओवर होता हुआ पाएँ ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। ओवर पुराने ख्यालों के हिसाब से चीज़ों को डील कर रहे हैं, पुरानी किसी चीज़ में अटक रहे हैं, वो ट्रेडिशन हो सकता है, कल्चर हो सकता है, उसको चेक करके करेक्ट करें। एंड रिलीजियस स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन फिर से कहूँगी कोई भी चीज़ ओवर ना करें। एंड एंड यस, एक चीज़ और, थोड़ा सा फ्लेक्सिबल इस वीक आप ज़रूर रहें। इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए जस्ट ब्रीथ का कार्ड है और बहुत क्लियर मैसेज है कैसे अपना पीस ऑफ माइंड मेंटेन कर सकते हैं, कैसे अपना सुकून बरकरार कर सकते हैं, उस पर आपने फोकस करना है और इस चीज़ को आपने सबसे ज़्यादा अहमियत देनी है, सबसे ज़्यादा प्रायोरिटाइज करना है। यानी कि किसी भी सिचुएशन को, इंसान को, सर्कमस्टांसेस को आपने इतनी पावर नहीं देनी कि वो आपके मन का सुकून ख़राब करे। जस्ट ब्रीथ का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है रिलैक्स, चिल, बहुत टेंशन ना लें, बहुत स्ट्रेस ना लें, बहुत ही एक you know easy way में चीज़ों को डील करें। Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है। इसके हिसाब से जो समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है two of pentacles. I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर है वो लिटरली you know किसी चीज़ को जगल कर रही हैं। एक पैर उनका ऊपर है, एक नीचे है, और जिस चीज़ को जगल कर रही हैं कभी वो ऊपर कभी वो नीचे। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। किसी चीज़ को स्पेसिफिकली आप जगल कर रहे हैं या फिर किसी चीज़ में इन एंड आउट होते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, in and out, up and down वाली एनर्जी सब पाइसेस के लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए हो सकता है लिटरली किसी जगह से दूसरी जगह पे टू एंड फ्रो हो रहे हैं, एक काम से दूसरे काम में आप कभी इधर कभी उधर हो रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है आप एक से ज़्यादा चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं, एक से ज़्यादा काम आप कर रहे हैं और उसी को कहीं बैलेंस करना चाह रहे हैं और उसी से रिलेटेड आपका काफ़ी एफर्ट लग रहा है। लेकिन जो भी हो रहा है आप उसको काफ़ी इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं।
एंड देखिए ये कार्ड कहीं एक्सचेंज की भी बात करता है, तो किसी चीज़ को आप एक्सचेंज कर रहे हैं या फिर आपके पास मनी आ रहा है लेकिन मनी जा भी रहा है। तो देखिए ओवरऑल के लिए जो चीज़ आ रही है वो जा रही है, to and fro, up and down, in and out वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। कोई दिन बहुत एक्साइटेड है, मोटिवेटेड है, कोई दिन एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट लो है, किसी दिन आपका मन करता है कि भाई ये काम करें, किसी दिन आपका मन करता है नहीं कुछ और काम करें। तो इस तरीके की एनर्जीज स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही हैं। And nothing bad, this is not a negative card, तो गलत नहीं होता हुआ दिख रहा है, लेकिन ज़िंदगी में कुछ दिन ऐसे होते हैं जब कहीं एक स्टेबिलिटी हम नहीं महसूस करते हैं, बहुत सारी चीज़ें हमारे माइंड में होती हैं, बहुत सारे चीज़ों में हमने खुद को इन्वॉल्व करा होता है और हम उसी में ही टू एंड फ्रो हो रहे होते हैं। तो फिर से कहूँगी कुछ ऐसी सी एनर्जीज़ हैं, कुछ के लिए हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेनी है, आप टू माइंड्स में हैं और जो भी हो रहा है फिर से कहूँगी आप काफ़ी इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं, आप चीज़ों को अच्छे से मैनेज कर पा रहे हैं, बस थोड़ा सा एफर्ट आपका ज़्यादा लगता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि कुछ खास पर्सनल फ्रंट में नहीं हो रहा है। अब मैं दोनों कार्ड्स को देखूं तो कहीं प्रोफेशनल फ्रंट में आपकी इतनी एनर्जी लग रही है कि पर्सनल फ्रंट पे या तो आप फोकस नहीं करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, या फिर हो सकता है पर्सनल फ्रंट में आप थोड़ा सा आराम करना चाह रहे हैं, थोड़ा सा रेस्ट करना चाह रहे हैं। अब ये रेस्ट और आराम वाली एनर्जीज भी सब पाइसेस के लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए हो सकता है आप वेकेशन प्लान कर रहे हैं, वेकेशन पे जा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप किसी चीज़ से खुद को विड्रॉ कर रहे हैं। और ख़ास कर देखिए रिलेशनशिप का अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, अगेन मैं एग्जांपल दे रही हूँ, सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस रहेंगी, डिफरेंट सर्कमस्टांसेस रहेंगे। तो you know relationship में आप उतने इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, आप इतना एक्शन नहीं ले रहे हैं, आपको ऐसे लग सकता है बस अब मैंने कर लिया बहुत जो करना था, मैंने नहीं अब और एक्शन इनिशिएटिव्स लेने, या फिर अदरवाइज़ भी आपका मन नहीं कर रहा है, तो थोड़ा सा बैक सीट में रहते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं। कहीं एक सुकून मेंटेन करने पे फोकस है, कहीं एक पीस ऑफ माइंड मेंटेन करने पे फोकस है। और कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप बहुत एनर्जेटिक नहीं फील कर रहे हैं, इतना एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट नहीं रह रहा है और इसलिए आपको लग रहा है भाई थोड़ा सा आराम कर लें। तो देखिए टाइम टू टाइम रेस्ट करना, आराम करना, अपनी एनर्जीज़ को रिजुविनेट करना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर इसी तरीके की एनर्जीज़ हैं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि जब हम आराम करते हैं, हमारी बैटरीज चार्ज होती हैं, तो फिर हम दोबारा फुल फोर्स के साथ अपने मंजिल, अपने मकसद की तरफ जाते हैं।
तो again not a negative card, but yes तबीयत से रिलेटेड अगर कुछ भी इश्यूज़ हैं, यानी कि आप बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं, तो डॉक्टर को दिखा लें या डॉक्टर से कंसल्ट कर लें। कितनी बारी क्या होता है ना कि हम अवॉइड करते हैं और फिर चीज़ें बढ़ जाती हैं, हम परेशान होते हैं। और अगर ऐसा कुछ नहीं है, यानी कि you know health wise आप परफेक्ट हैं, वैसे ही आप आराम करना चाह रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। फिर से कहूँगी बहुत ज़रूरी होता है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए टीच का कार्ड है। तो देखिए टीच का कार्ड सीखने सिखाने की बात करता है। तो यहाँ पे बहुत ही क्लियर आपके लिए मैसेज है, अगर आपके पास कोई ऐसी नॉलेज है जिससे बाकी लोग बेनिफिट हो सकते हैं, उनका फ़ायदा हो सकता है, तो आप अपने तक ना रखें, उस नॉलेज को ज़रूर शेयर करें। और अगर किसी से कोई चीज़ सीखने की ज़रूरत है तो उसको भी आप सीखें, उसमें किसी भी तरीके की ईगो या फिर किसी भी तरीके की हेजिटेशन आप ना रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।